Welcome back friends. तो आज देखते हैं हम Explicit Wait के बारे में। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो पहले चलते हैं अपने पाईचार्म पर। तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हम implicit wait को कैसे यूज़ करेंगे, और लास्ट वीडियो में हमने इसका एक ड्रॉबैक भी देखा था कि implicit wait बस तब तक वेट करता है जब तक वो एलिमेंट डॉम में प्रेजेंट ना हो। इसके अलावा और कोई कंडीशंस हम implicit wait में यूज़ नहीं कर सकते। तो इसीलिए Explicit Wait काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। तो अगर जैसे मैंने यहाँ पर ये डॉक्यूमेंटेशन का लिंक लगाया हुआ है, तो अगर मैं डॉक्यूमेंटेशन में जाता हूँ, यहाँ पर वेट्स है और यहाँ पर Explicit waits है, तो इसमें अगर मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो देखिए इसमें हम इतनी सारी कंडीशंस के हिसाब से Explicit Wait लगा सकते हैं। और अगर हमारे इनमें से कोई मैच नहीं हो रहा तब हम अपनी खुद से भी एक कस्टम वेट कंडीशन बना सकते हैं। तो इसलिए Explicit Wait काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। तो अब देखते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें इसमें देखिए ये दो चीज़ें इंपोर्ट करनी पड़ेंगी, तो इनको मैं डायरेक्ट यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसके नीचे कर देते हैं पेस्ट। तो जैसे हमने यहाँ पर टाइम डॉट स्लीप लगाया था तो उसे हटा देते हैं, इसे भी यहाँ पर हटा देते हैं और implicit wait को भी हटा देते हैं, क्योंकि अब हमें यूज़ करना है Explicit Wait. तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि हमें वेट ना कहाँ कहाँ पर लगाना है। जैसे कि अगर हम उस एग्जाम्पल पर वापस चलें तो देखिए यहाँ पर इसने वेट लगा रखा है कि वेब ड्राइवर, फिर ड्राइवर, फिर इसने इसने टेन सेकेंड तक का वेट लगाया है, फिर अनटिल, फिर ये कंडीशन है, फिर कंडीशन का नाम ये है प्रेजेंस ऑफ एलिमेंट लोकेटेड, और वो कौन सा लोकेटर है, ये लोकेटर है। तो ये कंडीशन क्या कह रही है कि एलिमेंट लोकेटेड का मतलब है कि ये जब तक एलिमेंट डॉम में प्रेजेंट ना हो तब तक वेट करता रहे, और मैक्सिमम वेट कब तक करे, दस सेकंड तक वेट करे। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर कुछ कंडीशन लगाते हैं। जैसे हमने पहले फ्लिपकार्ट की लिंक खोली, अब हमें नेक्स्ट करना है इस क्लोज बटन पे क्लिक, जो एक लॉगिन का पॉपअप आ रहा था उसे हमें क्लोज करना है। तो हमें यहाँ पर वेट लगाना पड़ेगा कि जब तक ये पॉपअप ना आ जाए तब तक वेट करे, तो मतलब हमें इस लाइन पर वेट लगाना है। तो अब हमें देखना पड़ेगा कि सबसे पहले हमारी कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होती है। तो एक बार हम वापस चलते हैं नीचे, तो ये सारी कंडीशन है कि इसमें हम कोई सा भी कंडीशन लगा सकते हैं। तो देखिए मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा सूटेबल ये है विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड, मतलब जो एलिमेंट है वो जब तक विजिबल ना हो तब तक वेट करता रहे। तो एक बार हम इनकॉग्निटो विंडो खोल लेते हैं और यहाँ पर हम खोलते हैं फ्लिपकार्ट, ताकि एक बार वो पॉपअप दिख जाए कि हम कौन से पॉपअप की बात कर रहे हैं। ये ठीक है, ये लॉगिन पॉपअप। तो हमें तब तक वेट करना है जब तक ये जो एक्स बटन है तब तक ये विजिबल ना हो। तो हम कौन सी कंडीशन लगाएंगे, ये विजिबल वाली, विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड, ठीक है। तो कंडीशन लगानी कैसे होती है, देखिए यहाँ पर ट्राई एंड फाइनल में लिखा हुआ है, बट फिलहाल हम इसे छोड़ देते हैं, बस सीधा ये कंडीशन पिक करते हैं यहाँ से, इसे करते हैं यहाँ से कॉपी, चलते हैं अपने यहाँ पर, इसे यहाँ से कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। हमें इस एलिमेंट इक्वल्स टू की अभी नीड नहीं है, इन्हें हम बाद में देखेंगे कि ये सब क्या चीज़ें थी, और इसको हम वन लाइनर में लिख देते हैं, ठीक है। देखिए अगर आपको समझना है कि ये सब क्या हो रहा है, देखिए सबसे पहले हमने ये वेट में से इंपोर्ट करा वेब ड्राइवर वेट। तो वेब ड्राइवर वेट एक क्लास है, तो अगर मैं इस पर कंट्रोल प्लस करके इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये वेब ड्राइवर वेट एक क्लास बन गई। तो हमें इसके इनिट फंक्शन में ये सारी चीज़ें पैरामीटर पास करनी है। तो सबसे पहले हमें ड्राइवर पास करना था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ड्राइवर पास करा। उसके बाद हमें यहाँ पर टाइम आउट पास करना है कि मैक्सिमम हमें कितना टाइम करवाना है इसे वेट।
तो यहाँ पर मैक्सिमम दस सेकंड है, बट हमें दस सेकंड नहीं कराना, हमारा पाँच सेकंड लगाना है हमें यहाँ पर कि मैक्सिमम बस पाँच सेकंड वेट करे। उसके बाद यहाँ पर एक पोल फ्रिक्वेंसी है। देखिए ये पोल फ्रिक्वेंसी कहाँ पर यूज़ हो रही है, ये रही पोल फ्रिक्वेंसी। तो मतलब बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू इसने यहाँ पर ली हुई है पॉइंट फाइव। तो इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब how long to sleep between the calls. तो इसका मतलब ये है कि मतलब जब वो जैसे वो चेक करेगा एक बार और उसे अगर नहीं मिला तो कितना वेट करने के बाद दोबारा चेक करे, तो ये पॉइंट फाइव सेकेंड वेट करने के बाद फिर दोबारा चेक करेगा। बाकी इसका देखिए नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिखा हुआ है कि ये क्या है, स्लीप इंटरवल है बिटवीन कॉल्स। तो इसने इसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू यहाँ पर सेट की हुई है ऑलरेडी, तो इसलिए हमें ये सेंड करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर आपको तब भी भेजना है तो आप यहाँ पर थर्ड वाले में भेज सकते हैं, यहाँ पर लाइक पॉइंट टू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पोल फ्रिक्वेंसी हमारे यहाँ पर सेट हो गई कि मतलब हर पॉइंट टू सेकेंड बाद वो चेक करे कि एलिमेंट जो हमने कंडीशन लगाई है वो कंडीशन फुलफिल हुई या नहीं हुई। तो मतलब हम यहाँ पर ने हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया इसका वेब ड्राइवर वेट क्लास का। तो अब इसके अंदर कौन कौन से मेथड्स हैं, तो देखिए इसके अंदर एक मेथड है अनटिल और एक मेथड है अनटिल नॉट. तो अभी हम फिलहाल अनटिल यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो अनटिल मतलब जैसे हमें पता है कि कब तक वेट करना है, तो हम कब तक वेट करेंगे, ईसी मतलब एक्सपेक्टेड कंडीशंस। तो मतलब जब तक हमारी एक्सपेक्टेड कंडीशन मैच ना हो, और हमने कौन सी कंडीशन अभी यहाँ पर बाय डिफॉल्ट लगाई हुई है, प्रेजेंस ऑफ एलिमेंट लोकेटेड। तो बट हमें इसकी जगह क्या चाहिए, अगर मैं इसे डॉट लगाता हूँ, अगर मैं विजिबल लिखूँ तो देखिए ये सारी कंडीशंस आ चुकी हैं। तो हमें क्या चाहिए, विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड, हम ये यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए अगर आपको यहाँ पर जाना है ना कि क्या चीज़ है, तो आप यहाँ पर कंट्रोल सेम कंट्रोल दबा के आप इस पर क्लिक कीजिए, तो ठीक है एक्सपेक्टेड कंडीशन वाली फाइल खुल गई हमारी, मॉड्यूल खुल गई, और उसमें से अभी हम ये वाला मेथड यूज़ कर रहे हैं विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड। तो इसके अंदर हमें क्या पास करना होता है, इसके अंदर हमें एक लोकेटर पास करना है। तो मतलब यहाँ पर हमें एक एलिमेंट के लोकेटर को पास करना है जो जब तक दिखे ना, मतलब जब तक विजिबल ना हो पेज पे तब तक वेट करे। बाकी यहाँ पर इसकी पूरी डॉक स्ट्रिंग में दिखा हुआ है कि ये मतलब क्या करेगा ये वाला विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड। तो यहाँ पर an expectation for checking that element is present on the DOM. DOM मतलब डॉम में प्रेजेंट होना ही चाहिए। डॉम का मतलब हम देख ही चुके हैं पहले। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ, ये होता है डॉम जो हम इंस्पेक्ट करते हैं। तो मतलब एक तो एलिमेंट इस डॉम में प्रेजेंट होना चाहिए, और दूसरी कंडीशन क्या है, एंड विजिबल। तो विजिबिलिटी का इसने फिर विजिबिलिटी का आगे एक्सप्लेन किया कि विजिबिलिटी का मतलब क्या है कि not only displayed but also has height and width. मतलब ऐसा ना हो कि बस डिस्प्ले उसकी हाइट एंड विड्थ भी होनी चाहिए। तो वहीं अगर हम implicit wait लगाते हैं तो implicit wait बस इतना ही चेक करता है कि बस डॉम में प्रेजेंट हो, तो इसीलिए explicit wait एडवांस है। और बाकी अंदर तो इसका Code लिखा हुआ है कि ये कैसे काम कर रहा है, तो इसमें अभी जाने की जरूरत नहीं है। बाकी देखिए ये नेक्स्ट कंडीशन है विजिबिलिटी ऑफ, तो इसमें हम एलिमेंट पास करते हैं। जैसे यहाँ पर तो हम लोकेटर पास कर रहे थे, यहाँ पर हम पूरा एलिमेंट पास करते हैं। एलिमेंट का मतलब ये है, जैसे कि देखिए जैसे ये पूरा एक एलिमेंट है, ड्राइवर डॉट find element, ये पूरे एक एलिमेंट है। अब वहीं लोकेटर की बात करते हैं तो लोकेटर बस ये है, मतलब आ, हम किससे लोकेटर फाइंड कर रहे हैं और उसका वैल्यू। तो ऐसे आप मतलब एक बार गो थ्रू भी कर सकते हैं, एलिमेंट इज विजिबल, तो अगर हमें कोई देखना कि एलिमेंट विजिबल है या नहीं तो हमें यहाँ पर एलिमेंट पास करना है ये यूज़ करके, ठीक है। सेम ये विजिबिलिटी ऑफ एनी एलिमेंट, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हम ऐसा लोकेटर पास करेंगे जिसमें मोर देन वन एलिमेंट्स हो और उसमें एनी मतलब कि एटलीस्ट एक विजिबल हो। तो ऐसे ये बहुत सारी कंडीशंस है, बट हमें अपना देखना है कि हमारे लिए कौन सी सुटेबल है। तो हमारे लिए जो सुटेबल थी ये विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड। तो विजिबिलिटी अगर मैं इसमें कंट्रोल करके दोबारा से जाऊँ तो हमें यहाँ पर लोकेटर पास करना है। तो यहाँ पर हमें ये सेम लिखना है क्योंकि हम इसी का ही वेट कर रहे हैं कि जब तक ये विजिबल ना हो। तो बाय यहाँ पर एक्स पाथ है, एक्स पाथ लिख देंगे या फिर ये लिख सकते हैं एक्स पाथ, और सेम यही हमें यहाँ से कॉपी करनी है और यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। तो अभी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर हमारा कोड रिपीट हो रहा है, मतलब हम यहाँ पर लिख चुके हैं, अभी हम यहाँ पर भी दोबारा से लिख रहे हैं। तो इसे हम बाद में अपना मॉडिफिकेशन करेंगे कोड बढ़िया करने के लिए, बट अभी पहले समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लोकेटर पास करना था तो पहले ये टाइप है और फिर यहाँ पर लोकेटर की वैल्यू है। तो हम समझ चुके हैं कि मतलब हमें मैक्सिमम पाँच सेकंड तक वेट करना है, तो हर 0.2 सेकंड के बाद वो चेक करेगा अनटिल, मतलब तब तक चेक करेगा जब तक ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई ना हो। तो विजिबिलिटी ऑफ एलिमेंट लोकेटेड, तो मतलब एलिमेंट जो है वो विजिबल होना चाहिए पेज पे, और वो कौन सा एलिमेंट है वहाँ पर इसका लोकेटर डालना है, तो ये लोकेटर डाल दिया, ठीक है। एक बार से रन करके देख लेते हैं कि चल रहा है या नहीं चल रहा, ठीक है। देखिए एलिमेंट आया, ओके, मतलब लॉगिन वाला आया, तो जैसे ही वो आया तो मतलब वो नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ गया। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि लाइक उसने पहले यहाँ पर वेट किया, तो जैसे उसे एलिमेंट मिला तो उसने यहाँ पर पहले एलिमेंट बनाया और उस पर क्लिक कर दिया। और यहाँ पर हम implicit wait तो यूज़ कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि इम्प्लिसिट का मतलब होता है कि बस डॉम में प्रेजेंट हो, बट हमारा मेन है कि हमारा पेज पे भी दिखना चाहिए, क्योंकि जब पेज पे दिखेगा तभी तो क्लिक होगा, अगर पेज पे दिखेगा नहीं तो क्लिक नहीं होगा। अब देखिए इसने क्या बोला, हेडफोन्स ऑप्शंस नॉट फाउंड। तो ये हमने कहाँ पर लिखा हुआ है, हमने एल्स में लिखा हुआ है हेडफोन्स ऑप्शन नॉट फाउंड, तो मतलब उसे हेडफोन के ऑप्शंस ही नहीं मिले, ठीक है। तो इसे चेक करने के लिए हम इसे करते हैं डीबग। तो मैं यहाँ पर लगाता हूँ एक अपना डीबग पॉइंट एटीन्थ लाइन पे, और इसे हम रन करते हैं डीबग मोड में। तो मैं रन की जगह अब डीबग मेन करूंगा, तो इसे रन करते हैं। देखिए मैं ना डीबग के ऊपर एक इन डिटेल वीडियो बना ही चुका हूँ ऑलरेडी, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कीजिए, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा आपको। बाकी आपको एक बार शॉर्ट में बता देता हूँ कि डीबग करता क्या है। जैसे मैंने देखिए यहाँ पर डीबग पॉइंट लगाया एटीन्थ लाइन पे, तो कोड ना यहाँ पर आकर रुक गया, क्योंकि मुझे देखना था कि ये मतलब दिक्कत क्या हुई, कि मतलब ये एल्स में क्यों गया। तो अगर जनरल बात की जाए तो मतलब मैं अपने कोड को ना डीबग कर सकता हूँ इस पाईचार्म के डीबग ऑप्शन से। बाकी मैं डीबग ट्यूटोरियल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि एक बार आप उसे गो थ्रू जरूर कीजिए, ये काफी ज्यादा बेस्ट फीचर है पाईचार्म का डीबग। तो देखिए अगर हम मैंने यहाँ पर डीबग लगाया तो देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, अगर आप मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करूँ तो देखिए ड्रॉप डाउन ऑप्शंस में लेकिन एम्प्टी लिस्ट है, तो मतलब उसे ड्रॉप डाउन के ऑप्शंस नहीं मिले।
ठीक है। बाकी अगर मैं इस पर होवर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ये लिस्ट दिखा रहा है, लिस्ट जिसमें जीरो आइटम है, तो एक एम्प्टी लिस्ट है। तो ये एम्प्टी लिस्ट है तो मतलब इसमें फॉर लूप तो चलेगी नहीं, तो इसलिए फॉर लूप नहीं चली और ये एल्स में गया। तो ये था इसका रीज़न। बाकी हमें पता भी है क्योंकि हमने जैसे अपनी पिछली वीडियोस में देखा ही है कि यहाँ पर देखिए हम वन प्लस जब लिखते हैं तो ये जो ऑप्शंस आते हैं इन्हें आने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लाइक कुछ माइक्रो सेकेंड्स। तो वही है कि हमने तो डायरेक्ट यहाँ पर लाइक सेंड किस करा और हम डायरेक्ट एलिमेंट्स को फाइंड करने लग गए, बट एलिमेंट्स आने में कुछ सेकंड्स लगते हैं, कुछ माइक्रो सेकंड्स लगते हैं, तो इसे वो मिले नहीं, तो इसलिए एम्प्टी लिस्ट बनी। तो मतलब हमें यहाँ पर भी वेट लगाना पड़ेगा इन ऑप्शंस का वेट करने के लिए। तो इसको करते हैं यहाँ से स्टॉप। तो दोबारा से मैं इस ऊपर वाले को ही कॉपी कर लेता हूँ, हम अपने हिसाब से वेट लगाएंगे, ठीक है। तो मुझे इस पॉइंट टू की नीड नहीं है, आराम से भाई पॉइंट फाइव में चेक करो। तो अब हमारी कंडीशंस क्या होगी, तो यहाँ पर मतलब मेन वही है कि अब हमें चेक करना है कि ये विजिबल कब होंगे। तो मेन विजिबिलिटी तो आएगी, तो अगर मैं विजिबल टाइप करता हूँ तो देखिए यहाँ पर आगे सारे visibility of element located, visibility of all elements located. तो देखिए ये वाला ज़्यादा बेटर लग रहा है, इसमें ऑल एलिमेंट्स हैं, तो इसे हम कर लेते हैं सिलेक्ट। तो इसमें होता क्या है, अगर मैं कंट्रोल करके इस पर क्लिक करूं, एक बार इसकी डॉक स्ट्रिंग पढ़ लेते हैं कि इसमें होता क्या है। An expectation for checking that all elements are present on the DOM of the page and is visible. मतलब ये कि सारे डॉम में प्रेजेंट होने चाहिए और सारे विजिबल भी होने चाहिए। तो यहाँ पर ये लेता है लोकेटर। तो यहाँ पर हमें वो लोकेटर पास करना है जो uh, सभी एलिमेंट्स का हो, मतलब जो भी हमें चेक करना है। तो हमें क्या चेक करना है, हमें ये चेक करना है ना। तो यहाँ से इसे करेंगे कॉपी, यहाँ से करेंगे पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स पाथ है और ये इसके अंदर सारी वो एंकर लिंक्स आ जाएंगी। और यहाँ पर हम टाइम भी ला सकते हैं। तो देखिए ये एक Explicit Wait का एक और फायदा है। मान लीजिए ये पॉपअप आने में ना लाइक बाय डिफॉल्ट लेट ही आता है ये, मतलब ये ना ऐसी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि हमें पॉपअप ना लेट ही चाहिए, तो हम यहाँ पर लगा सकते हैं कि लाइक मैक्सिमम बस दो सेकंड वेट करे। बट बट उनकी रिक्वायरमेंट ये कि जो ड्रॉप डाउन के ऑप्शन है ये तो एक सेकंड के अंदर ही आ जाने चाहिए। तो यहाँ पर इसलिए हम यहाँ पर मतलब मान लीजिए वन लगा देंगे कि मतलब ये मैक्सिमम एक सेकंड वेट करे। तो इस Explicit Wait में हम अपने हिसाब से वेट भी दे सकते हैं, बट इम्प्लिसिट में क्या था कि बस एक बार हमने डिफाइन कर दिया तो अब वही पूरे Code में चलेगा। तो ये उसका सेकंड ड्रॉबैक था कि वहाँ पर जो एक वेट है वो मतलब सबके लिए कॉमन है, बट यहाँ पर हम एलिमेंट के हिसाब से वेट लगा सकते हैं, मतलब कंडीशन के हिसाब से वेट लगा सकते हैं। तो फिलहाल इसको भी दो सेकंड कर देते हैं कि कम से कम दो सेकंड तक वेट ही करे। एक बार से ये डिबग पॉइंट हटा देते हैं, एक बार दोबारा से रन करके देखते हैं कि इस बार कैसे चलता है। ठीक है, उसने काट दिया, वन प्लस लिखा, ठीक है। हेडफोन पे भी अब उसने क्लिक कर दिया है। चलते हैं अपने पाईचार्म पर।
ठीक है, फर्स्ट भी डाला, सेकंड पर उसे हेडफोन मिल गया तो इसने सीधा सेकंड पर क्लिक कर दिया। तो मतलब अब हमारा कोड सही चल रहा है। इसमें एक चीज़ और है कि जैसे यहाँ पर ना अनटिल है, तो अनटिल की जगह ना आप अनटिल नॉट भी लगा सकते हैं, लाइक डॉट, देखिए यहाँ पर आ रहा है ना सेकंड अनटिल नॉट। तो अनटिल नॉट मतलब यह है कि जब हमारी अंदर वाली कंडीशन को रिवर्स करने के लिए हमें उल्टा करना है तब अनटिल नॉट। जैसे कि मान लीजिए आपने यहाँ पर वेट लगाया कि ये तब तक वेट करे जब तक ये एलिमेंट विजिबल हो, तो अगर यहाँ पर मैं अनटिल नॉट लगा दूंगा तो मतलब ये तब तक वेट करे जब तक ये एलिमेंट विजिबल ना हो। ठीक है, तो जब भी हमें ये कंडीशन रिवर्स करनी होती है तब हम अनटिल की जगह अनटिल नॉट यूज करते हैं। बाकी आप इसकी खुद से प्रैक्टिस कीजिए और ये एक्सपेक्टेड कंडीशन वाली फाइल्स को एक बार गो थ्रू कर लीजिए कि मतलब क्या क्या कंडीशन है, वो कैसे काम करती हैं। तो इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। अगर आपको उसमें कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वरना मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।